हेलो।
हेलो।
जी, बांके बाजार थाना प्रभारी से बात हो रही है क्या?
हाँ।
जी, समर राठौर बात कर रहे हैं गया से जेके न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो।
हाँ बोला जाए।
सर, आपके थाना का एक मामला है कि एक युवक के साथ मारपीट की गई है पुलिस पदाधिकारी के द्वारा, जो सोशल मीडिया पे भी चल रहा है। सर, क्या मामला है वो?
जाँच चल रहा है डीएसपी सर को जाँच में डाल
अच्छा, जांच चल रहा है। अच्छा, एक बात बताइए सर, आपसे हम पूछना चाहते हैं कि आप लोग पब्लिक सेवा के लिए हैं या फिर पब्लिक के मालिक हैं?
हाँ बोला जाए।
हैं? देखिए, फ़ोन काट दिए। पब्लिक सेवा पूछे, इनका फ़ोन महोदय का कट गया। अब पता नहीं क्या है ये। एक बार फिर से इनको हम ट्राई करते हैं कि फ़ोन का है कर। देखिए, ये थाना प्रभारी हैं। अब सोचिए ना, एक ही सवाल में फ़ोन काट दिए ये। इसी बीच जब पुलिस वाले चरपहिया वाहन से चढ़कर जा जाने लगते हैं तो वही युवक के द्वारा जिसका चालान काटा जाता है वो पूछता है कि महोदय, आपने सीट बेल्ट क्यों नहीं पहना है, आपका सीट बेल्ट कहाँ है? इस पर पुलिस वाले भड़क जाते हैं, जो पुलिस पदाधिकारी रहते हैं वो इतना मारपीट करते हैं उस युवक के साथ कि उसके नाक से जो है वो ब्लड गिरने लगता है। वो गंभीर अवस्था में उसे जो है वो इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। अब सोचिए ना, एक कानून जो कानून वाले जो हैं, जो वर्दी पहने हैं, वो क्या वर्दी का पालन नहीं करेंगे? वो क्या कानून के रखवाले नहीं हैं? मतलब वर्दी पहनते ही कानून को ताक में रखेंगे, आपको कोई नहीं पूछने वाला है। ऐसा नहीं चलेगा, आपको जो है वो पूछा जाएगा। आप कानून का पालन नहीं करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको जो है वो जवाब देना पड़ेगा। बिहार में कैसे जो है वो पुलिस की गुंडई बढ़ गई है। बिहार के गया जिले के बांके बाजार थाना में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे साफ तौर पर कह सकते हैं पुलिस प्रताड़ना। हालांकि इस मामले को लेकर जिला के एसएसपी जो है वो काफ़ी सख्त हो गए हैं और जांच का आदेश दे दिए हैं। देखिए मामला क्या है, गया जिले के बांके बाजार थाना में एक व्यक्ति जो है चरपहिया वाहन से कहीं जा रहा होता है। इसी दौरान जो है वो प्रशासन गाड़ी रुकवाती है, चेक करती है, पूछती है कि आप सीट बेल्ट कहीं नहीं लगाते हैं, उसके बाद जुर्माना जो है वो उसे लिया जाता है। चलिए यहाँ तक सही है, जो कानून का पालन नहीं करेंगे, यातायात नियम का पालन नहीं करेंगे, उन पर जुर्माना तो लगना ही चाहिए। लेकिन इसी बीच क्या होता है आप समझ लीजिए, इसी बीच जब पुलिस वाले चरपहिया वाहन से चढ़कर जा जाने लगते हैं तो वही युवक के द्वारा जिसका चालान काटा जाता है वो पूछता है कि महोदय, आपने सीट बेल्ट क्यों नहीं पहना है, आपका सीट बेल्ट कहाँ है? इस पर पुलिस वाले भड़क जाते हैं, जो पुलिस पदाधिकारी रहते हैं वो इतना मारपीट करते हैं उस युवक के साथ कि उसके नाक से जो है वो ब्लड गिरने लगता है। वो गंभीर अवस्था में उसे जो है वो इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया जाता है। अब सोचिए ना, एक कानून जो कानून वाले जो हैं, जो वर्दी पहने हैं, वो क्या वर्दी का पालन नहीं करेंगे? वो क्या कानून के रखवाले नहीं हैं? मतलब वर्दी पहनते ही कानून को ताक में रखेंगे, आपको कोई नहीं पूछने वाला है। ऐसा नहीं चलेगा, आपको जो है वो पूछा जाएगा। आप कानून का पालन नहीं करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको जो है वो जवाब देना पड़ेगा। चलिए बांके बाजार का मामला है, हम बांके बाजार के थाना प्रभारी को फोन लगाते हैं और पूछते हैं कि आपके थाने में ये सब चल रहा है महोदय, क्या आपने आदेश दिया था उस पदाधिकारी को कि किसी के युवक के साथ मारपीट करो, और क्या आपके लिए कोई नियम कानून नहीं बनता है? आप दिखा देंगे इस नंबर को, ये बांके बाजार थाना प्रभारी का जो है वो नंबर है। अब इस नंबर पर देखिए जो रिंग हो रहा है, अब इनसे हम पूछते हैं कि क्या मामला है और ये क्या कहते हैं, ये किस तरीके से बात करते हैं। हालांकि हम परिचय देंगे कि हम कौन बोल रहे हैं, फ़ोन उठाते हैं कि नहीं, ये भी एक बड़ा सवाल है।
दो नंबर है, दो बार ट्राई करेंगे। हेलो
हेलो।
जी, बांके बाजार थाना प्रभारी से बात हो रही है क्या?
हाँ।
जी, समर राठौर बात कर रहे हैं गया से जेके न्यूज़ डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो।
हाँ बोला जाए।
सर, आपके थाना का एक मामला है कि एक युवक के साथ मारपीट की गई है पुलिस पदाधिकारी के द्वारा, जो सोशल मीडिया पे भी चल रहा है। सर, क्या मामला है वो?
जाँच चल रहा है डीएसपी सर को जाँच
अच्छा, जांच चल रहा है। अच्छा, एक बात बताइए सर, आपसे हम पूछना चाहते हैं कि आप लोग पब्लिक सेवा के लिए हैं या फिर पब्लिक के मालिक हैं?
हाँ बोला जाए।
हैं? देखिए, फ़ोन काट दिए। पब्लिक सेवा पूछे, इनका फ़ोन महोदय का कट गया। अब पता नहीं क्या है ये। अब हमें कौन फ़ोन कर रहा है भाई, बाद में बात करेंगे। एक बार फिर से इनको हम ट्राई करते हैं कि फ़ोन का है कर। देखिए, ये थाना प्रभारी हैं। अब सोचिए ना, एक ही सवाल में फ़ोन काट दिए ये। फिर लगाए हैं फ़ोन, देखते हैं, पूछ लेते हैं बिजी हैं क्या, नहीं बात करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं उठाएंगे, नहीं उठाएंगे, हमारा काम है भाई सवाल पूछना, हम इनका पक्ष तो जानेंगे ना। अब फ़ोन में नहीं उठाएंगे ये, फिर रिंग कर रहे हैं, चूँकि ये जान रहे हैं कि हो सकता है कहीं ऑन कैमरा होगा सवाल जवाब, साहब फ़ोन नहीं उठाएंगे ये, हम जान रहे हैं अब, चूँकि इनको पता चल चुका है कि हमसे सवाल जो है वो काफ़ी तीखा होने वाला है, फ़ोन ही नहीं उठाएंगे अभी ये। हम यही ना पूछे कि पब्लिक की सेवा के लिए हैं या पब्लिक के मालिक हैं आप, तो सेवा के लिए हैं तो देखिए फ़ोन ही नहीं उठाएंगे अब। चलिए, अब हम दोबारा बात नहीं करेंगे तो बाद में हमारे ऊपर भी ये मुकदमा दर्ज कर देंगे सरकारी काम में बाधा का, कि हम काम कर रहे थे, फ़ोन करके हमको डिस्टर्ब कर रहा था, लेकिन हमारा काम है सवाल पूछना। हालांकि उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा जांच चल रहा है, लेकिन सवाल हम ये पूछते हैं कि ठीक है जांच चल रहा है, वो सस्पेंड भी होगा, लेकिन अगर कोई आम आदमी अगर पुलिस वाले के ऊपर हाथ उठाता है तो तुरंत उसकी गिरफ्तारी होती है, उसकी ही नहीं बल्कि आसपास में जितने लोग रहते हैं सबकी कुटाई भी होती है और सबको उठा के आप लोग जेल में भी डालते हैं। तो आखिर ये पुलिस वाले को अब तक क्यों बकस दिया गया जो इस तरह से मारपीट किए, किसी का नाक से खून आ रहा है? भाई बड़ा मामला है ना जी, नाक पे मार दिए हैं, हो सकता है ये व्यक्ति जो है वो वहीं पे खत्म हो जाता। कोई व्यक्ति अगर इस तरह से मारपीट करता है तो आप लोग तुरंत उसको जेल में डाल देते हैं। अब फोन में काट दिए मेरा, वो जान रहे थे कि सवाल हो सकता है कुछ उल्टा पुल्टा कर देगा तो हम जवाब का दे पाएंगे, और जहां इससे हट के हम बोल दिए तो फिर मामला उच्च स्तरीय अधिकारी पास जाएगा तो हम ही सस्पेंड हो जाएंगे। देखिए थाना प्रभारी महोदय, एक बात स्पष्ट रूप से कहेंगे, आप जनता का सेवक हैं, हम जनता का आवाज़ है। हमारा काम है आवाज़ उठाना, आपका काम है जनता का सेवा करना। आप डर पैदा करिए किसमें? माफिया में, शराब माफिया में, बालू माफिया में, अपराधियों में डर पैदा करिए कि आप पब्लिक में आप जो है वो डर पैदा करिएगा आप लोग। ये बताइए पहले, हम ये पूछना चाहते हैं आपसे हम, क्या बिहार के पुलिस पदाधिकारी आम लोगों में भय पैदा करेगी या फिर अपराधियों में भय पैदा करेगी ये सब? हमको ये बताइए ना। आप थाना प्रभारी हो या फिर कोई पुलिस पदाधिकारी हो, आपको जिम्मेवारी मिले कि अपराधियों में भय पैदा करिए ताकि अपराध कम हो, लेकिन आप लोग जो है वो पब्लिक के ऊपर हाथ उठाते हैं, पब्लिक को ही डराने धमकाने में लगे हुए हैं। अरे भाई, पब्लिक तो सीधा साधा व्यक्ति है, हैं? आप अपराधियों में भय पैदा करिए ना, ताकि आपके यहाँ जो है अपराध कम हो। तो अपराधियों को तो आप कुछ कर नहीं पाएंगे, वो आपसे पकड़ाएगा भी नहीं जल्दी। देखिए, गया एसएसपी जो है वो काफ़ी अच्छे व्यक्ति हैं, जांच पड़ताल कर रहे हैं, पता है हमें किस पुलिस पदाधिकारी पर कार्रवाई होगी, निश्चित तौर पर होगी और होना भी चाहिए। ये जिम्मेवारी बनती है कि ऐसे अगर पुलिस पदाधिकारी हमारे समाज में हैं जो आम व्यक्ति के साथ इस तरह से मारपीट कर सकते हैं, तो ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए। एक पुलिस पदाधिकारी बिना हेलमेट के चल चल रहे थे रास्ते में, एसएसपी ने जो है चालान कटवा दिया उनका। तो कानून आपके लिए भी बराबर है, कानून मेरे लिए भी बराबर है। हम गलती करते हैं तो आप मुझे भी अंदर डालिए, आप गलती करें तो इनको अंदर क्यों नहीं डाला जा रहा है, क्यों इनको बचाया जा रहा है? जांच तो चल रही है, हम तो हमको पता है कि आप जो है अगर दोषी पाए जाएंगे तो निश्चित तौर पर कार्रवाई होगी। और इस तरह से अगर किसी के ऊपर हाथ चलाएंगे, चाहे आप थाना प्रभारी हो, चाहे वो डीएसपी हो, चाहे वो एसपी हो, सवाल तो सबसे होगा। मैं जनता का आवाज़ हूँ ना भाई, जनता के लिए ना आवाज़ उठाता हूँ, जनता के लिए ना हम हैं। हम्म? पब्लिक सर्वेंट जो है वो सरकारी कर्मचारी हैं, वो पब्लिक की सेवक हैं। हम लोग जनता का आवाज़ है, हम लोग पब्लिक का आवाज़ है, उनकी आवाज़ को हम जो है वो पुख्ता से दिखाएंगे, हमारा ये कर्तव्य है। बाकी इस घटना को लेकर आप लोग क्या कुछ कहना चाहेंगे कमेंट बॉक्स बताइएगा। फोनमा जो हमारा काट दिए, अब हमको पता नहीं कि फोनमा कहाँ काट दिए, दोबारा फोनमा नहीं उठाइए। ऐसे लोगों पर भी कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि ये तो कहेंगे कि मेरा काम नहीं, जांच चल रही, चलिए जांच होनी चाहिए और जांच के बाद ऐसे लोगों पर सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। बाकी गया एसएसपी से आग्रह है कि ऐसे पुलिस पदाधिकारी जो आपके पूरे पुलिस डिपार्टमेंट को बदनाम बदनाम कर रहे हैं, आपकी छवि को धूमिल कर रहे हैं, ऐसे लोगों पर सख्त से सख्त कार्रवाई करने की जरूरत है। जेके न्यूज़ ट्वेंटी फोर के लिए मैं समर राठौर, गैस।